हेलो स्टूडेंट, आज हम बिजनेस कम्युनिकेशन की क्लास में बॉडी लैंग्वेज बॉडी लैंग्वेज के types, advantage, disadvantage, limited limitations और टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। Body language is a type of a non verbal communication in which physical behaviour or opposed to words are used to express or convey the information. Such behavior includes facial expression, body posture, gesture, eye movement, touch and the use of space. Body language या शारीरिक भाषा को अंग विन्यास या कायिक भाषा भी कहते हैं। यह सांकेतिक संचार का महत्वपूर्ण माध्यम है। इसके अंतर्गत आंखों का घुमाना, चलाना, ताली बजाना, हाथों को ऊपर नीचे करना, उंगली दिखाना इत्यादि को शामिल किया जाता है। नेक्स्ट जो हम आ, बात करेंगे कि शारीरिक भाषा मौखिक संचार की एक पूरक भाषा भी है। जब भी कोई व्यक्ति मौखिक संदेश देता है तो साथ में शारीरिक भाषा का ही प्रयोग करता है तो संदेश का अर्थ स्पष्ट हो जाता है। वह मौखिक संदेश के साथ जुड़ जाता है और संदेश को पूरा भी कर देता है। शारीरिक भाषा की प्रकृति, nature of the body language. शारीरिक भाषा एक स्वयं सीखी हुई प्रक्रिया होती है। यह पूर्ण रूप से अनियंत्रित नहीं है बल्कि सामाजिक व्यवहार द्वारा नियंत्रित होती है। The first one is without any formal training, बिना किसी औपचारिक प्रशिक्षण के व्यक्ति शारीरिक भाषा को बिना किसी औपचारिक या फॉर्मल एजुकेशन के प्राप्त करता है। शारीरिक शिक्षा को या शारीरिक भाषा को बचपन से ही अनजाने में सीख जाता है। बच्चा अपने हाव भाव से अपने माता पिता को अपनी ज़रूरतों का एहसास कराता है। ये एक प्रकार की बॉडी लैंग्वेज है। शारीरिक भाषा को सीखने के प्रति कई व्यक्ति जागरूक नहीं होते तथा इसके द्वारा अन्य को प्रभावित करने से भी अनजान रहते हैं। शारीरिक भाषा अत्यंत प्रभावशाली होती है। कई सारी मेट्रो सिटीज़ में व्यक्तित्व विकास, पर्सनालिटी डेवलपमेंट डेवलपमेंट के अंतर्गत शारीरिक भाषा के प्रयोग का प्रशिक्षण भी दिया जाता है। सामाजिक व्यवहार से नियंत्रित, control by the social norms. शारीरिक भाषा अनियंत्रित होती है परंतु इसकी अभिव्यक्ति पर सामाजिक नियमों का प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट है शारीरिक भाषा के प्रकार, types of body language. The first one is posture, शारीरिक मुद्रा। इसका अभिप्राय उठने, बैठने, खड़े रहने, लेटने विभिन्न तरीकों से है। विभिन्न प्रकार से बैठना, खड़े रहना व लेटना कई प्रकार के अर्थों को प्रदर्शित करता है। किसी कार्यालय में जिस तरह से हम बैठते हैं या खड़े होते हैं वो अनौपचारिक दशा में ढंग किस ढंग से भिन्न होता है। हमारे हाथ पैरों का संचालन कई प्रकार के अभाषिक संचार को प्रेषित करते हैं। शारीरिक मुद्रा व उसकी गतिशीलता व्यक्ति की आत्मनिर्भरता, स्थिति व रुचि को प्रदर्शित करती है। नेक्स्ट है जेस्चर, भाव भंगिमा अथवा हाव भाव। शरीर के विभिन्न अंगों जैसे हाथ, पाँव, बाह, धड़, सर के हिलने डुलने के भाव भंगिमा कहा जाता है। शरीर के इन अंगों की हरकत से अपने संदेश को ज़ोर से हम कह सकते हैं या पुष्टि भी कर सकते हैं। जैसे किसी को इशारे से बुलाना, किसी को आँखों से इशारों से समझाना, ये सारी भाव भंगिमा हैं या बॉडी के जेस्चर हैं। जैसे दो प्र, उंगलियों को ऊपर उठाना विजय का प्रतीक होता है। फेशियल एक्सप्रेशन, चेहरे की अभिव्यक्ति। चेहरे की अभिव्यक्ति शारीरिक भाषा का महत्वपूर्ण अंग है। प्रसन्नता, आश्चर्य, भय, क्रोध, दुख आदि को प्रकट करने के लिए चेहरे की अभिव्यक्तियाँ अलग अलग होती है, अतः चेहरे को देखने से इसका ज्ञान हो जाता है। एक प्रसिद्ध कहावत है कि चेहरा मनुष्य के दिल का आईना होता है। The face is the mirror of the heart. हम बिना कुछ कहे चेहरे के हाव भाव के माध्यम से बहुत कुछ कह सकते हैं। चेहरे की प्रत्येक प्रतिक्रिया संचार का एक माध्यम है। आई कांटेक्ट, आँखों का संपर्क। आँखें अत्यधिक शक्तिशाली संप्रेषक है। इस प्रकार मनुष्य की आँखें शारीरिक भाषा का महत्वपूर्ण माध्यम है। आँखें दिल की बात कह देती है। यह आमने सामने संचार का सशक्त माध्यम है। व्यक्ति परस्पर कितनी देर तक किस प्रकार देखता है, इससे उसकी भावनाओं, पारस्परिक स्तर, ईमानदारी, विश्वसनीयता व कार्य कार्यक्षमता आदि का ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। अलग अलग स्थितियों में आँखों का आकार एवं रूप भिन्न भिन्न होता है, जैसे जड़ निगाह, घूर के देखना, चोर निगाह, ये सभी हमारी भावना और दृष्टिकोण पर डिपेंड करती है। आँखों का संपर्क ईमानदारी का प्रतीक है, लेकिन कई देशों में झुकी आँखों को व्यक्ति के प्रति उचित सम्मान का प्रतीक भी माना जाता है। शारीरिक स्पर्श, बॉडी कॉन्टेक्ट, इसके अंतर्गत पीटना, धक्का देना, पकड़ना, हाथ मिलाना, थपथपाना आदि शारीरिक क्रियाएँ शामिल होती है। इसका प्रयोग कई प्रकार के संबंधों व स्थितियों को भी बताता है। शारीरिक स्पर्श संचार का सबसे प्राचीन स्वरूप रहा है। शरीर के विभिन्न हिस्सों में स्पर्श विभिन्न प्रकार के संदेशों को संचारित करता है। स्पर्श के अर्थ स्पर्श के प्रकार और कार्य के अनुसार बदल जाते हैं। जैसे कि कंधों को, हाथ को, कौन किसको स्पर्श कर रहा है, इस बात पर भी अर्थ बदल जाते हैं। जैसे स्पर्श करने वाले वाले डॉक्टर व रोगी हैं। स्पर्श क्रिया पर स्थान का भी प्रभाव रहता है, जैसे सार्वजनिक स्थान व निजी स्थान।
शारीरिक स्पर्श प्रक्रियाओं के विश्लेषण के आधार पर निम्न पांच श्रेणियां बताइए। अनुकूल प्रभाव होता है, सजीवता हेतु होता है, नियंत्रण हेतु होता है, आनुष्ठानिक या औपचारिकता हेतु होता है, form of the formal and religious कार्य हेतु। नेक्स्ट है बाह्य रूप अपीयरेंस। इसके अंतर्गत व्यक्ति के कपड़े, बालों की साज सवार, श्रृंगार, आभूषण, स्वच्छता आदि शामिल होते हैं। इन चीज़ों का सीधा संबंध शारीरिक भाषा से नहीं, लेकिन इसका संबंध व्यक्ति की भाव भंगिमा से महत्वपूर्ण रूप से जुड़ा हुआ है। ये व्यक्ति के पेशा, व्यवसाय, उम्र, आर्थिक स्तर, राष्ट्रीयता से संबंधित होते हैं। जिस स्थान पर वार्तालाप हो उसके आसपास का वातावरण अर्थात कमरे की बनावट, दीवारों, फर्श की सजावट, खिड़कियां आदि भी संदेश वाहन का प्रभाव डालती है। नेक्स्ट वन is silence, चुप्पी। चुप्पी संचार का मूलभूत एवं स्वाभाविक पहलू है। ये व्यक्ति की सहमति व असहमति दोनों ही रूप में व्यक्त होती है। जैसे यदि कोई व्यक्ति किसी की प्रशंसा करता है और दूसरा व्यक्ति चुप है तो यह उसी बात से सहमत है। दूसरी ओर यदि कोई भाषण की मांग करे और दूसरा चुप्पी साध ले तो यह असहमति होती है। चुप रहना कहीं तर्कसंगत हो सकता है तो कहीं चुप रहना असंगत भी हो सकता है। Thank you.